Hello dear students, myself Deepak Jaju, BTech from IIT BHU, HOD of Mathematics, ex Navodyan Foundation. आज आपके लिए मैं लेके आया हूँ एल हॉस्पिटल रूल पे प्रैक्टिस differentiation का लेक्चर नंबर 12। ठीक है, थोड़ा सा और बता दें, 15 प्लस ईयर से मैं ऑफलाइन टीचिंग कर रहा हूँ, 5 प्लस ईयर से मैं ऑनलाइन टीचिंग कर रहा हूँ, 25,000 प्लस स्टूडेंट को टीच कर चुका हूँ। तो अपना बेस्ट आपको देने की कोशिश करूँगा। ओके, तो काफ़ी स्टूडेंट आ चुके हैं। Let us start our class. Okay, पहला क्वेश्चन अराइज होता है एल हॉस्पिटल जानने से पहले कि ये आप तो इतना तो समझदारी है, ये 11th में limits पढ़े होंगे सब लोग। कितने लोग हैं जिन्होंने limits को पहले स्टडी किया है? Good morning, good morning. Limits कितने लोग जानते हैं, क्या होता है लिमिट, थोड़ा सा बताओ मुझे। कितने लोग जानते हैं पहले ये बताओ। यस सर लिख दो सब लोग। कितने लोग जानते हैं limits, कितने लोग जानते हैं? भाई पता लगा एल हॉस्पिटल से क्वेश्चन लगा रहे हो, लिमिट है क्या ये तो पता ही नहीं है, तो फिर थोड़ा सा बताना तो पड़ेगा। बताओ बताओ। गुड। लगभग स्टूडेंट्स ने एनसीईआरटी में पढ़ा है limits, जिसमें कुछ लिखा ही नहीं है। फिर भी बताता हूँ थोड़ा limits होता क्या है, क्योंकि इतनी सी बात से काम बन नहीं पाएगा। आप भी समझदार हो और हम भी जानते हैं। चलो थोड़ा सा मैं आपको इंट्रोडक्शन इसका दे ही देता हूँ। ओके, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, बाकी डेप्थ में इसकी स्टडीज़ जो अपने करेंगे एक चैप्टर बाद, फंक्शन ग्राफ के बाद limits में ही करना है, ठीक है। ठीक है, तब तक अपने क्या काम करते हैं, एक बेसिक चीज़ों को अपने नोट करते हैं कि limits क्या है, कैसे सोचते हैं। तो देखो ध्यान से, एक ग्राफ की अगर अपने बातचीत करें, ये कोई ग्राफ है, इसका ये पॉइंट ए है, कहता है कि x is approaching to a, x a को क्या कर रहा है, अप्रोच, किसमें, fx में। अब x a पर अप्रोच कर रहा है तो इसका मतलब है, इसका मतलब x की वैल्यू a के इक्वल नहीं है। ये बात ध्यान देने की ज़रूरत है, ये बात क्लियर कट हो जानी चाहिए कि इसका ये मतलब नहीं है, इसका मतलब है a के ए के अगल और बगल चेक करो, ए के अगल और बगल, हिंदी में लिख देते हैं, हिंदी वाले खुश हो जाएंगे। ए के अगल और बगल। अब ए के अगल और बगल का क्या मतलब है, ये थोड़ा सा देखने की जरूरत है। ओके गुड, काफ़ी कोई कुछ लोग डेफिनेशंस भी बता रहे हैं तो अपने थोड़ा सा ऑल क्लियरली जानते हैं कि ए के अगल बगल, ए को अप्रोच कर रहा है, एक्स की वैल्यू ए को क्या कर रही है, अप्रोच। ए को अप्रोच करने के दो रास्ते हैं, दो रास्ते हैं, ए से थोड़ा सा पीछे, ए से थोड़ा सा आगे, अगल बगल, अगल बगल, यानी इसका मतलब होगा ए पर लिमिट जब भी चेक करना है तो हमें लेफ्ट हैंड लिमिट लेनी होगी, ये लेफ्ट साइड है, और दूसरा आगे जाएंगे तो राइट साइड, तो ए से थोड़ा सा पीछे, ए से थोड़ा सा पीछे, कुछ इस तरीके से। ए से पीछे यानी एफ ए माइनस एच पे बातचीत हो रही होती है, ठीक है, किस पर बातचीत हो रही होती है, ए माइनस एच। फिर आता है R H L, R H L, A से थोड़ा सा आगे, ए से थोड़ा सा आगे अगर अपने बात करें तो अपने दिमाग में आएगा ए प्लस पे बात हो रही है और ए प्लस एच पर वैल्यू चेक की जा सकती है, ठीक है। और एच इतना स्मॉल है कि एच की वैल्यू यहाँ पर किसको अप्रोच कर रही है, जीरो। अगर लिमिट एग्जिस्ट करेगा तो L H L should be equal to R H L, L H L should be equal to R H L. अरे ये क्या हुआ, लग रहा दोबारा बनाना पड़ेगा। ए के अगल और बगल, ए के अगल और बगल। अब बच्चे दोबारा आ गए तो मैं दोबारा एक बार बता देता हूँ। X tending to A F X का मतलब ए के अगल बगल। थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देते हैं हमने। अब सब बच्चियां आ गई है तो मुझे लगता है अब करना चाहिए। ए पर हमें लिमिट चेक करना है तो ए की वैल्यू नहीं रखते, ए के अगल और बगल चेक करते हैं। ए की वैल्यू कब रख देते हैं, जब फंक्शन कैसा फंक्शन है आपका, कंटिन्यूअस। फंक्शन कैसा फंक्शन है आपका, कंटिन्यूअस। अब अगल बगल चेक करने को बोलते हैं L H L, L H L. L H L कैसे, ए से थोड़ा सा पीछे जाएंगे, ए से थोड़ा सा कहां जाएंगे, पीछे। ए से पीछे जाने को बोलते हैं left hand limit, A minus H.
ए से थोड़ा सा आगे जाएंगे, कितना आगे जाएंगे, एच आगे, तो इसे बोलेंगे राइट हैंड लिमिट। क्या बोलेंगे, राइट हैंड लिमिट। ए से आगे चेक करना आर एच एल, ए से पीछे चेक करना एल एच एल, जिसको मैंने अभी लिखा भी था, दोबारा बता देता हूं। X approaching to a minus f x is equal to f a minus h, like this, okay. फिर आता है x approaching to a plus, a plus का मतलब क्या हुआ, ए से थोड़ा सा आगे, ए से थोड़ा सा आगे, ए से थोड़ा सा आगे मतलब a plus h. Limit exist करने के लिए L H L should be equal to R H L, पर ऐसा होना चाहिए must be a finite number. कैसा नंबर, फाइनाइट नंबर। तो क्या लिमिट की डेफिनेशन समझ में आई, ए से आगे और ए से पीछे। थोड़ा मैं एग्जांपल से बात करूं कि अगर मैं कहता हूं x approaching to 10, x approaching to 10, तो इसका मतलब क्या हुआ, x अगर 10 को अप्रोच कर रहा है, किसको अप्रोच कर रहा है, 10 को, तो इसका मतलब होगा लगभग कुछ ऐसा रखना होगा 9.999, 9.999 या फिर 10.001, कुछ ऐसा, मतलब इस तरीके का। 10 नहीं रख सकते, 10 से थोड़ा सा ज्यादा, 10 से थोड़ा सा कम, जरूरी नहीं कि यही नंबर रखें, बट अपने को यह ध्यान देना है 10 नहीं रखना। 10 कब रख सकते थे, जब फंक्शन 10 पे कंटिन्यूअस है, जैसे ये ग्राफ है, अब ये पॉइंट पर वैल्यू अगल बगल के बराबर ही आएगी, ओके। तो ये थी डेफिनेशन किसकी, फंक्शन की, आ, लिमिट की। क्या ये बात सबको समझ में आई? क्या आपने आगे मूव कर सकते हैं? तो लिमिट तो यही था। थोड़ा सा मैं आपसे पूछ भी लूं, देखें कितने लोग ये बात समझ पाए। क्या आपने नेक्स्ट मूवमेंट कर सकते हैं, क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं ताकि पता लगे कि आप कितना ध्यान दे रहे हो क्लास में। इजी इजी बात करेंगे, अभी अपना एम एल हॉस्पिटल है, पर उससे पहले लिमिट क्या है ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हो जाए। ओके गुड। तो अब अपने अगर बात करें क्वेश्चन की, तो वो क्या है, एक क्वेश्चन मैं लिख लेता हूं ताकि आपको लगे कि आप जानते हो बहुत कुछ। एफ एक्स की वैल्यू दे रखी है कुछ इस तरीके से, बहुत ही एनसीईआरटी का क्वेश्चन ही पूछते हैं ताकि कोई ये ना लगे कि बहुत मुश्किल मुश्किल कुछ पढ़ रहे हैं।
एफ एक्स है x square plus ten, x is not equal to zero और x इक्वल टू जीरो पर ट्वेंटी आ रहा है। क्वेश्चन पूछा गया x अप्रोचिंग टू जीरो पर क्या वैल्यू होगी, x अप्रोचिंग टू जीरो पर क्या वैल्यू होगी। तुक्का मारने के लिए चार ऑप्शन, टेन, दूसरा ऑप्शन ट्वेंटी, तीसरा ऑप्शन टेन, ट्वेंटी, तीसरा ऑप्शन अगर आपने देखें तो वो है does not exist, does not exist, चौथा कांट से। आंसर बताओ, फोर्थ ऑप्शन। गुड, चार ऑप्शन है। अपना एम लिमिट का थोड़ा इंट्रोडक्शन भी जान लेंगे इस बहाने और एल हॉस्पिटल पे पहुंच जाएंगे। ये भी सब समझ जाएं, अपने चैप्टर की फिनिशिंग की तरफ बढ़ते जा रहे हैं और ये उसका एक एप्लीकेशन है जिसकी तरफ हमने मूवमेंट अपनी है। आंसर बताना है, x tending to zero f x क्या होगा। ऑप्शन या आंसर कुछ भी लिख सकते हो, नो प्रॉब्लम, सबका आना चाहिए, इतना इजी इसीलिए पूछा है। आपने कहा हमने स्टडी किया है तो मुझे पता तो लगे कि आपने क्या किया है, सबसे बड़ी बात ये होती है। आंसर आ गए सबके। अब ध्यान से समझो क्या करना था। मैंने क्या कहा था, x टेंडिंग टू जीरो, मैंने क्या कहा था, x tending to zero, x tending to zero, f x is not equal to f zero. Point पर नहीं, उसके अगल बगल चेक करो, पॉइंट पर नहीं, उसके अगल बगल चेक करो। तो जीरो रख दे, क्वेश्चन पूछता कि जीरो रख के बताओ तो, तो आंसर आता ट्वेंटी। साफ दिया है कि जीरो पर वैल्यू कितनी आएगी, ट्वेंटी। पर क्वेश्चन में बोला एक्स जीरो को अप्रोच कर रहा है, तो मैं कहता हूं आपका नंबर कुछ ऐसा है, जीरो प्लस एच या माइनस एच, जीरो से थोड़ा सा आगे या जीरो से थोड़ा सा पीछे।
जीरो से थोड़ा सा आगे, जीरो से थोड़ा सा पीछे। मैं कहता हूं ये नंबर कुछ तो है, कुछ तो है, मतलब क्या हुआ, जीरो तो नहीं है। जीरो होता तो h को जीरो लिखना होता तो फिर मतलब क्या, f जीरो के इक्वल आ जाता। जीरो के साथ कुछ ऐड करने से इसकी वैल्यू पॉइंट जीरो जीरो वन कुछ तो आएगी, या माइनस पॉइंट जीरो जीरो कुछ तो आएगी। तो वैल्यू जीरो वाली वैल्यू तो ले नहीं सकते, कहां रखेंगे, ऊपर वाले में, क्योंकि एग्जैक्टली जीरो पर इसकी वैल्यू जो आ रही थी वो कितनी आ रही थी, ट्वेंटी। एग्जैक्टली जीरो पर इसकी वैल्यू कितनी आ रही थी, ट्वेंटी। पर ये जो वैल्यू आपकी आ रही है ये कितनी आ रही है, यहां रखने पर आएगी। कैसे, क्योंकि ये वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं है। और वहां रखेंगे जीरो प्लस माइनस एच का whole square plus ten h approaching to zero. हमारा इंटरेस्ट इस लिमिट में नहीं है, मैं फिर बता दूं। वैल्यू कितनी होगी, एच को जीरो रख देंगे लास्ट में क्योंकि अप्रोक्सीमेट वैल्यू होती है। आंसर कितना, टेन। कईयों का गलत आ गया, आंसर है टेन। तो देखो ये था लिमिट जिसके बारे में कुछ लोगों का मिसकंसेप्शन भी था, आपको ध्यान देने की जरूरत है। तो अब थोड़ा सा अपने जान लेते हैं कि ये तो था एल हॉस्पिटल, अब इसकी जरूरत क्यों पड़ी। कुछ वैल्यूज और कुछ नंबर्स ऐसे थे, भाई लिमिट की जरूरत क्यों पड़ी, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये है। कुछ नंबर्स ऐसे थे जहां तो आपकी मजबूरी हो गई कि आपकी वैल्यू फाइंड होना मुश्किल था, वैल्यू ढूंढे तो पता लगा वैल्यू मिलना ही मुश्किल था। तब ऐसी जगह आपको क्या करना पड़ा, क्या करना पड़ा, कुछ ऐसा काम करना पड़ा जिससे कि क्या हुआ, प्रॉब्लम में तो डिफिकल्टी नहीं हुई, जिससे क्या हुआ आपकी लिमिट मिलनी आसान हो गई। अब वो कौन से ऐसे नंबर है जहां वैल्यू अनडिफाइंड थी, वहां वैल्यू कैसी थी, अनडिफाइंड। तो वैल्यू अगर अनडिफाइंड है तो अपने दिमाग में आएगा कि ऐसे कौन से नंबर है भाई जहां पर ये वैल्यू अनडिफाइंड है। तो सबसे पहला नंबर बताओ, सबसे पहला नंबर ये सोचने की जरूरत है कि अगर किसी पॉइंट पर आप बात करते हैं तो लिमिट क्यों लेते हैं, क्योंकि कुछ नंबर्स ऐसे हैं जहां वैल्यू डिफाइन नहीं है, तो उस पॉइंट पर नहीं अगल बगल चेक करने का है, पॉइंट पर नहीं अगल बगल चेक करने का। तो ऐसे कौन से नंबर्स हैं, नंबर आंसर आने शुरू हो गए। क्या वो नंबर आपके दिमाग में आता है कि ए अपॉन इनफाइनाइट है? तो बिल्कुल नहीं। क्यों? किसी भी फिक्स नंबर में ए अगर रियल नंबर है, कैसा नंबर है, रियल, तो वैल्यू क्या होगी, जीरो। ए अगर रियल नंबर है तो रियल नंबर में इंफिनिटी का डिवाइड करेंगे जीरो, तो ऐसे नंबर्स लिमिट्स में आएंगे। दूसरा, छोटी छोटी बात है, टॉपिक तक पहुंचने से पहले इंट्रोडक्शन तो देख लें, और भी बहुत कुछ है बट वो अपने लिमिट में स्टडी करेंगे। दूसरा देखो, कोई भी नंबर अपॉन जीरो, अगर ए जीरो ना हो, ए जीरो ना हो तो ये वैल्यू आप जानते हो इनफाइनाइट को अप्रोच करेगा, लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट। तो ऐसी वैल्यू को भी हम लिमिट छोड़ो किसी से भी फाइंड नहीं कर सकते क्योंकि इंफिनिटी का कोई अता पता नहीं। तीसरा दिमाग में क्या आता है, इंफिनिटी प्लस इंफिनिटी क्या होता है बताओ? टू इंफिनिटी। इंफिनिटी की पावर इंफिनिटी क्या होता है? इंफिनिटी इंटू इंफिनिटी क्या होता है बताओ? इंफिनिटी प्लस इंफिनिटी, इंफिनिटी की power infinity, infinity into infinity, ये क्या होता है बताओ सब लोग? सबके सब जानते हैं कि बहुत ज्यादा प्लस बहुत ज्यादा, तो ऐसा नहीं है कि टू टाइम्स बहुत ज्यादा, अपने को करना है बहुत ज्यादा प्लस बहुत ज्यादा, बहुत बहुत ज्यादा, वो भी क्या होगा इनफाइनाइट। तो ये सब नंबर भी इंफिनिटी पर है, इस पे नॉर्मल अलजेब्रा नहीं लगता। तो ऐसी कौन सी चीज है जिसके लिए चैप्टर पढ़ा जा रहा है, वो है इनडिटर्मिनेट फॉर्म। टॉपिक आता है इनडिटर्मिनेट फॉर्म। अब एक बात बताओ, इनडिटर्मिनेट फॉर्म होती कितनी है और क्यों होती है? भाई आपसे अभी तो चेक कर रहे हैं आपको आता कितना है। इनडिटर्मिनेट फॉर्म कितनी होती है, नंबर्स कितने होते हैं, कितने टाइप की इनडिटर्मिनेट फॉर्म होती है, आप बताओ। इन इनडिटर्मिनेट फॉर्म कितनी होती है, काउंटिंग करके बताओ कितनी होती है। देखें कितने लोगों को पता है कि इनडिटर्मिनेट फॉर्म कितनी होती है, कौन होती है तो बाद में पूछूंगा। इनडिटर्मिनेट फॉर्म कितनी होती है सबको जान लेना चाहिए। कोई भी तुक्का ना मारे और एक दूसरे का आंसर देख के भी ना लिखे। कुछ लोगों को लग रहा है चलो ज्यादा ही बता रहे हैं ये तो इन्हीं का लिख देते हैं, लगता है इसका ज्यादा पता, कम वाले से तो ज्यादा वाले को ज्यादा ही आता होगा, तो साथ तो लिख ही दें।
अब जी आंसर है सेवन, आंसर है सेवन। टोटल इनडिटर्मिनेट जो फॉर्म होती है वो कितनी होती है? सेवन। सेवन इनडिटर्मिनेट फॉर्म है तो वो सेवन इनडिटर्मिनेट फॉर्म होती कौन है, कौन कौन होती है ये भी लिख दो सबके सब फटाफट फटाफट, ताकि मुझे पता तो लगे कि सबका आंसर आ तो रहा है सेवन, बट क्यों आ रहा है पता तो होना चाहिए। ऐसा थोड़ी है लिखा हुआ था दीवार पे, क्लास में बैठे थे दीवार पे लिखा है, वहीं से देख के बता दिया। इनडिटर्मिनेट फॉर्म अगर सेवन है तो कौन कौन है, सेवन है तो कौन कौन है, सेवन है तो कौन कौन है, कौन कौन है, फटाफट ये बताओ बस। इसके बाद एल हॉस्पिटल पे पहुंच जाएंगे। एक आंसर आ गया है जीरो अपॉन जीरो। ये भी स-, एक और है, मोस्ट कॉमन फॉर्म यही है, ये भी पता है आपको कि x की वैल्यू जब लिमिट में रख के देखते हैं तो पता लगता है जो ऊपर भी जीरो आ रहा है नीचे भी जीरो आ रहा है, नीचे जीरो ऊपर भी जीरो। तो अपने दिमाग में आया कि हाँ भाई जीरो बाई जीरो। क्यों ऐसा है? क्योंकि किस ऐसे बंदा सोच सकता है या ऐसे कोई भी सोचेगा कि जीरो में किसी का भी डिवाइड करें तो जीरो आएगा, तो जीरो भी आ सकता है। किसी भी नंबर में जीरो का डिवाइड करें तो इन्फिनिटी आ जाएगा, तो भी होगा। सेम नंबर में सेम का डिवाइड करें तो जीरो वन आ सकता है। तो आएगा क्या, ये जानने के लिए लिमिट पढ़ना पड़ता है। ठीक है, अब सबके राज खोल देते हैं। सबको पता है, एक दूसरे को देख के साथ तो बताया, पर उनको साथ है कौन से ये नहीं पता। Zero by zero, infinity by infinity, infinity minus infinity, infinity into zero. अभी बताया था इन्फिनिटी इंटू इन्फिनिटी फॉर्म नहीं होता। देखो गलत बता रहे हैं, तुक्का मार रहे हैं बहुत सारे, उनको पता नहीं है, वो भी बात जानते हैं। इन्फिनिटी इंटू इन्फिनिटी इन्फिनिटी होता है। अभी तो आंसर बताया था, फिर गलत कर रहे हो। इतनी जल्दी भूल जाओगे तो गजनी भी नहीं भूल पाते थे आमिर खान, फिर गज गड़बड़ हो जाएगा, गजनी बन जाओगे। पंद्रह मिनट से पहले भूल जाओगे तो आप पे तो मूवी भी नहीं बन पाएगी। क्या कर रहे हो तुम लोग, हैं? वन की पावर इंफिनिटी, जीरो की पावर जीरो, इंफिनिटी की पावर जीरो, तीन फॉर्म ये है।
Infinity minus infinity, infinity into zero, one की पावर इंफिनिटी, जीरो की पावर जीरो, इंफिनिटी की पावर जीरो। एक बात बताओ, इंफिनिटी की पावर जीरो या जीरो की पावर इंफिनिटी, इन दोनों में से कौन सा फॉर्म होता है ये बताओ। सबसे पहले तो बेसिक ज्ञान होना चाहिए कोई भी चैप्टर पढ़ने से पहले, इसीलिए बेसिक मैथमेटिक्स पढ़ाई जा रही है ताकि कैलकुलस जो मेनली ट्वेल्थ के कोर्स में है उसको स्टडी करने में आपको आसानी हो। अभी देखो एक और गजनी में हिस्सा लेने के लिए आ गए हैं, उन्होंने भी अभी बताया था इन्फिनिटी की पावर इन्फिनिटी इन्फिनिटी होता है, फिर भी बता रहे हैं कि ये फॉर्म है। ये ऑडिशन में हिस्सा लेंगे गजनी पार्ट टू में, जिसमें काफी कंपटीशन इंडिया में, क्योंकि आप ही की तरफ बहुत लोग हैं जिन्होंने क्या है इस कंपटीशन में हिस्सा लेना चाह रहा है कि गजनी मैं ज्यादा जल्दी भूल पाती हूं। इस बार गर्ल्स का रोल होगा मूवी में, गर्ल्स का रोल होगा और गजनी पार्ट टू और पांच ही मिनट में भूल जाएंगे। क्या कर रहे हो? अभी बताया था इन्फिनिटी इंटू इन्फिनिटी फॉर्म ही नहीं है। इसमें से बताओ जीरो की पावर इंफिनिटी, इंफिनिटी की पावर जीरो, इनमें से कौन सी फॉर्म है? देखो फिर कंफ्यूज हो गए, आपको यही नहीं पता है, आपने कहा हमने चैप्टर पढ़ लिया है। यही कमी होती है बच्चों में कि वो चैप्टर को नंबर पाने के लिए पढ़ते हैं, इसके अलावा उनको इसका कुछ भी नहीं पता होता। आपको पता होना चाहिए ये फॉर्म नहीं है। जीरो की पावर इंफिनिटी, फोर्थ पॉइंट, कोई भी नंबर जो जीरो को अप्रोच कर रहा है उसकी बहुत बड़ी पावर कर देंगे, आंसर जीरो होता है। ये कोई फॉर्म नहीं है, फॉर्म है इंफिनिटी की पावर जीरो, फॉर्म है इंफिनिटी की पावर जीरो। क्या कर रहे हो तुम लोग हैं? अब बहुतों को तो यही नहीं पता है कि ये फॉर्म क्यों है। चलो मैं आपको कुछ राज की बात बताता हूं, तब आपको बढ़िया लगेगा। तो इन चीजों को हल्का हल्का नोट करते रहना सब लोग, कुछ है नहीं बहुत ज्यादा। क्वेश्चन में अगर मान लो क्वेश्चन किया और x की जगह कोई नंबर है x अप्रोचिंग टू फाइव, तो फाइव रख के देखा, इनमें से वैल्यू कोई भी आएगी तो आपको जजमेंट तो हो जाएगा कि इनडिटर्मिनेट फॉर्म आएगी, तब तो क्वेश्चन प्रोसेस से सॉल्व होगा, और बाकी होंगे तो डायरेक्ट ही आंसर आ जा रहा है, इसका इंफिनिटी, इसका जीरो, इसका इंफिनिटी, तो उसके लिए सॉल्व करने की जरूरत नहीं। अब देखो कंफ्यूजन शुरू। जब आज की क्लास लग रहा आप इस चैप्टर का एक लेक्चर और एक्स्ट्रा लेना चाहते हैं तो मैं आपको कोई मना नहीं कर रहा, थोड़ा सा मैं आपको इन फॉर्म को और एक्सप्लेन करता हूं ताकि आपको कुछ समझ में भी आए। बहुतों ने क्वेश्चन किए हैं, रट रट के पास हुए हैं और कुछ नहीं किया।
पर आप चिंता ना करें, अब मैं आ गया हूं। बहुत लोग अभी भी बस ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं स्कूल की किताब में जिसमें कुछ भी नहीं लिखा है, आपको पता ही नहीं होगा चैप्टर शुरू कब होता है और खत्म कब होता है। आपकी एनसीईआरटी में differentiation में पांच चैप्टर खत्म कर रखे हैं, पर आपको पता ही नहीं कौन से पांच चैप्टर हैं। कह रहा पांच चैप्टर है उसमें, कैसे? ऐसे ही देखो ध्यान से। सबसे पहली चीज कि जीरो बाई जीरो ये सारी की सारी फॉर्म एक ही है। अब मैं आपको थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर दूं ताकि थोड़ा एक दो मैं आइडिया दे देता हूं आपको, क्योंकि अपना एम एल हॉस्पिटल है तो लिमिट में ही मेनली पढ़ना है, तो थोड़ा वहां पढ़ना है तो उससे अच्छा मैं यहीं बता देता हूं। देखो सबसे पहला कि ये सारी फॉर्म एक ही होती है, कन्वर्ट की होती है। कैसे देखो ध्यान से, infinity upon infinity, infinity upon infinity क्या है, one by zero upon one by zero लिख सकते हो। जीरो का वन से मल्टीप्लाई जीरो, जीरो का वन से मल्टीप्लाई जीरो, देखो जीरो बाई जीरो फॉर्म वही है। दूसरा देखो इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी, तो ये क्या है वन अपॉन जीरो, ये क्या है वन अपॉन जीरो, ये है zero by zero, one minus one zero हो गया ना, हो गया ना। इन्फिनिटी इंटू जीरो, लॉजिक सोचोगे टाइम दोगे तब आपको आएगा, आप सोचना नहीं चाहते, अब मैथ्स को बस कैलकुलेशन समझ रहे हो, और यही मिस्टेक है। इसीलिए मैथ्स में जहां पूरे नंबर आने चाहिए बहुतों के बहुत कम हो जाते हैं, जबकि आज का टाइम ऐसा है केमिस्ट्री से जल्दी नंबर iit advance में मैथ्स में आते हैं, क्योंकि यहाँ रूल बड़े सेट है, पर आप उस तरीके से स्टडी नहीं करना चाहते। वन बाई जीरो इंटू जीरो, धीरे धीरे सीख जाएंगे, अभी काफी टाइम है अपने पास। तो देखो वन इंटू जीरो, देखो जीरो बाई जीरो। इन वालों में क्या करना है, लॉग लेना है। कईयों को कंफ्यूज हो गया, लॉग पढ़ भी रहे हो, पावर दिखे तो क्या लेना है, लॉग। सब में सेम सिचुएशन है, मैं एक का बता देता हूं, मैं लॉग ले लेता हूं, वाई मान के क्या ले लेता हूं, लॉग। भाई अगर ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म हुआ तो ये दिमाग में रख लो, इसका लॉग भी इनडिटर्मिनेट फॉर्म होगा। पावर को पीछे लाना है, पावर को किस कहां लाना है, पीछे, लॉग इंटू वन, लॉग के एंगल में कितना वन, इन्फिनिटी को वन बाई जीरो, लॉग वन क्या होता है जीरो, जीरो इंटू वन, इन्फिनिटी को one by zero, log one zero, zero into one zero, तो वैल्यू क्या है जीरो बाई जीरो। सब में चेक कर लो यही आएगा। दूसरी बात आपके दिमाग में आ जानी चाहिए कि ये सारी फॉर्म तो एक ही है, बस अलग अलग टेक्निक से कन्वर्ट की गई है, इसलिए क्वेश्चन करने की डायरेक्शन भी आपको इसके बेसिक्स में ही मिलेगी। किसमें मिलेगी, बेसिक में। दूसरी चीज ये देखो, हर question lump sum P by Q form में ही सॉल्व होता है, यहां से प्रूफ होता है। अब बाकी फॉर्म को इन फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा, कैसे करेंगे? ये जो तीन फॉर्म नीचे वाली नजर आ रही है, इनमें आपको क्या लेना होगा क्वेश्चन में, 90% लॉग। पर्टिकुलर कोई मेथड लग जाए तो बात अलग है, इसका तो कोई डायरेक्शन होता ही नहीं।
इनमें देखो ध्यान से, इनकी बात करें तो यहां देखो एक ही मेथड है, रैशनलाइज। अब कई कह रहे हैं हिंदी करो, हिंदी करो, तो रैशनलाइज का हिंदी होता है चूहाकरण। कई कह रहे हैं चूहाकरण, चूहा पकड़ना पड़ेगा, चूहा पकड़ना नहीं पड़ेगा, रैट, रैट मतलब चूहा, एनालाइज करण हिंदी में अनुवाद। ये देखो कितनी तगड़ी हिंदी हो रही है। इसीलिए हिंदी करने की बजाय उसको कंसेप्ट को पकड़ना सीखो। तो इनके लिए रैशनलाइजेशन, जैसे मैंने मेथड बताया, इनके लिए ये। और ये वाले का जब आप लॉग लेके देखोगे तो पता लगेगा जीरो आ गया। ओके, तो यहां तक की कहानी समझ में आई कि सात इनडिटर्मिनेट फॉर्म के लिए, कितनी फॉर्म के लिए, सात इनडिटर्मिनेट फॉर्म के लिए ये रूल पढ़ा जाता है। ओके, हिंदी मीडियम से मैं खुद ही पढ़ा हूं, इस बात से बहुत फर्क नहीं पड़ता, मेन कॉन्सेप्ट क्लियर होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट पार्ट ये है। क्या आपने आगे मूव कर सकते हैं? अब चलते हैं एल हॉस्पिटल। तो बाकी चीजें हमने लिमिट में पढ़ेंगे, फिलहाल थोड़ा बहुत बता दिया ताकि कहीं लिमिट आ जाए तो चिंता ना हो। आ जाना चाहिए। थोड़ा सा क्या होता है कि एक घंटा बहुत कम होता है, इसीलिए अपने पूरी बात हो ही नहीं पाती, नहीं तो पूरी बात हो तो और मजा आए। पर चिंता ना करें, धीरे धीरे समय आपको निकालना होगा और इधर उधर से समय निकालो तभी मजा आएगा इन चीजों में। सब्जेक्ट को नंबर पाने तक सीमित मत रखो, नंबर तो सबके आते हैं पर आईआईटी में सब नहीं पहुंच पाते हैं, वहां पहुंचने का एम है, वहां लाइफ बदल जाती है। ओके, तो ये है। तो नेक्स्ट देखते हैं हमने L hospital rule. L hospital rule क्या है? सबसे पहली बात कि ये कहां लगता है, तो पहली बात तो ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म होना चाहिए। शर्त नंबर वन कि जो भी आपकी लिमिट है, लिमिट क्या है, x approaching to a f x upon g x. सबको पता है इस फॉर्म में लिमिट को होना चाहिए, बाकी फॉर्म में है तो नुकसान नहीं है, कन्वर्ट कर लेंगे, जैसे दो लॉग लेके कर लेंगे या रैशनलाइज करके। तो सबसे पहला काम कि p बाई क्यू में रहे और मेनली ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म हो। लिमिट एल हॉस्पिटल लगेगा कब? Indeterminate form. बोर्ड थोड़ा सही नहीं चल रहा है, कोई चिंता ना करें।
सेकंड देखते हैं, इनडिटर्मिनेट फॉर्म होने के साथ साथ जो एफ एंड जी है ये कंटिन्यूअस होने चाहिए। क्या होने चाहिए? कंटिन्यूअस होने चाहिए और साथ में डिफरेंशिएबल। फिलहाल इसको जानने के लिए इसकी आप चिंता ना करें, कंटिन्यूअस और कैसे होना चाहिए, डिफरेंशिएबल। अब पता कैसे लगेगा? ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन डिफरेंशिएबल है क्योंकि उनका फॉर्मूला है, फॉर्मूले जिनके हैं वो डिफरेंशिएबल है, इसलिए क्लियर हो जाएगा। Exponential, log, polynomial, trigonometrical, inverse trigonometrical, इन सब में ये रूल लगता है। ओके, तो सबसे पहली शर्त p बाई क्यू फॉर्म में हो और इनडिटर्मिनेट फॉर्म हो, तो ये पता कैसे लगेगा? ए मन में रख के देख लेंगे, इजीली पता लग जाता है कि भाई ये फॉर्म है या नहीं। ऊपर से फंक्शन आपके कैसे हो, डिफरेंशिएबल। अब करना क्या है ये दिमाग में रखो, करना आपको क्या है, ये बहुत ही सिंपल काम आपके सामने हो गया है। क्या करेंगे, ऊपर डिफरेंशिएट करेंगे और नीचे। ये कहानी पूरे लेक्चर में सबसे सिंपल होने जा रही है। ऊपर डिफरेंशिएट, नीचे डिफरेंशिएट। अब ये differentiation करते टाइम ये बात कई लोग ये गलती कर देते हैं, u बाई we से कर देते हैं, तो ऊपर डेरिवेटिव अलग नीचे अलग। अब क्या करेंगे, x की जगह हम a रख के देखेंगे। क्या रख कर देखेंगे, a। a रख के देखेंगे तो पता लगेगा हमारे दिमाग में क्या आया, f dash a upon g dash a की वैल्यू मिलेगी। F dash a upon g dash a, ये वैल्यू आपको मिल जाए तो अपने दिमाग में क्या आएगा, f dash a upon g dash a, ये वैल्यू आपको मिल गई सपोज करो, तो अब आप क्या करोगे, f dash a upon g dash a की वैल्यू, अगर ये फाइनाइट नंबर है, कैसा नंबर है, फाइनाइट नंबर, तो यही आपका आंसर है, यही आपका क्या है, आंसर। और अगर ये दोबारा फॉर्म बन गई जीरो बाई जीरो या कोई भी फॉर्म, एक लिख दे रहा हूं सबके लिए, तो आप इसको क्या करेंगे, दोबारा डिफरेंशिएट करेंगे, फिर ऊपर अलग डिफरेंशिएट, नीचे अलग। फिर क्या करेंगे, वैल्यू रख के देखेंगे। वैल्यू रख के देखने पर फिर दो रास्ते आएंगे। अगर ये वैल्यू पहला फिक्स नंबर आ गया तो यही आपका आंसर है, यही आपका क्या है, आंसर। अगर ये वैल्यू जीरो बाई जीरो या इंफिनिटी बाई इंफिनिटी, क्योंकि डिनोमिनेटर में वही एक फॉर्म होती है पी बाई क्यू में, तो आप इसको क्या करेंगे, तीन बार। इसके बाद सोहन की मदद ले लेंगे। अब कई सोच रहे हैं ये सोहन कौन पैदा हो गया भाई, सोहन की मदद ले लेंगे। इसका क्या मतलब है, सोहन की मदद लेने का मतलब क्या है कि ये वैल्यू आगे तब तक चलती रहेगी, कई कह रहे हैं सोहन नहीं सो ऑन, जब तक कि आंसर ना आ जाए।
पेन पता तो लग नहीं रहा। P by Q form, indeterminate form होना चाहिए। ऊपर डिफरेंशिएट करेंगे, नीचे डिफरेंशिएट करेंगे, फिर वैल्यू रख लेंगे, ठीक है, फिर डिफरेंशिएट करेंगे, फिर वैल्यू रख लेंगे। क्या ये रूल सबको समझ में आया? तो मैं एक एग्जांपल से आपकी शुरुआत करा सकता हूं। बहुत ही सिंपल प्रैक्टिस। आज का बोर्ड थोड़ा सा बढ़िया नहीं चल रहा है, पर आप फिक्र ना करें, क्वेश्चन भी आसान ही कराऊंगा। ओके, क्वेश्चन भी इजी इजी कराऊंगा, घबराएं नहीं। कई मेरे को देखते ही टेरर में आ जाते हैं, तो कठिन क्वेश्चन ही कराएंगे लग रहा है आज तो नहीं, ताकि कल आप आना चाहें। अगली क्लास में मैं आपको गुड क्वेश्चंस और कराऊंगा। तो ये रूल बड़ा ही सिंपल है, जैसा लिखा उसको आप ध्यान ना दें। थोड़ी राइटिंग खराब हो गई, अचानक मेरी राइटिंग बदल जाती है, किसी दिन तो मैं अच्छा लिखने लगता हूँ, किसी दिन खराब लिखने लगता हूँ, किसी दिन पेन खराब हो जा रहा है। तो एग्जाम्पल नंबर शुरू होता है वन, पहला शुरू करो, पहला क्वेश्चन थोड़ा सा एक बनाओ, बहुत इजी क्वेश्चन है। X tending to zero, x minus sin x upon x cube. बनाओ सब लोग, ये है क्वेश्चन, x tending to zero। कहीं कह रहे हैं बड़ा सुंदर लिख के दिखाओ तब तो माने, कोशिश करता हूं। Sin x upon x cube, pen actual में सही पकड़ नहीं रहा है, कुछ फॉल्ट आ गया है। अपॉन एक्स क्यूब, सॉल्व करो। लो भाई, किसी ने कहा ब्लैक पेन यूज करो, ट्राई करो, ट्राई करो। अब देखते ही पता लग गया कि ये दोनों देखो डिफरेंशिएबल फंक्शन है और जीरो रखने पर ये फॉर्म है zero upon zero, zero upon zero. तो x tending to zero ऊपर डिफरेंशिएट करेंगे one minus cos x upon three x square, ये आ गया। फिर देखोगे जीरो रख के देखो, जीरो बाई जीरो, जीरो किसका आंसर आ गया, ऊपर आ रहा है डेरिवेटिव, फिर फॉर्म आ गई, नीचे आ रहा है सिक्स एक्स। आंसर तो यहीं भी लिख सकते हैं। फिर देख सकते हो जीरो बाई जीरो, तो साइन का डेरिवेटिव होता है cos x upon six, cos x upon six. अब जीरो रख के देखो नीचे एक्स गायब हो चुके हैं, आंसर है वन अपॉन सिक्स। तो देखो, तो मेरे हिसाब से सबका आंसर आ गया है, ये गलत होने का मौका ही नहीं था। एग्जाम्पल नंबर टू ट्राई करो। X tending to zero, e की पावर x माइनस ई की power minus x minus two x by x cube, zero रख के देख सकते हो, फॉर्म जीरो अपॉन जीरो है। बहुत ही धीरे लिखता हूं, हो सकता है पेन मुझसे पीछे रह जा रहा हो। ओके गुड गुड गुड, सबका आएगा। मैंने कहा ना इजी क्वेश्चन कराएंगे क्योंकि आपको आज रूल सिखाना है। आराम से पांच एक एक मिनट में एक एक बनने वाला है। गुड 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 सबका। मेरे को तुमसे बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन है, इसीलिए थोड़ी सी बस और मेहनत कर लो, मजा आ जाएगा। ऊपर डेरिवेटिव करेंगे तो e की पावर x का e की पावर x प्लस e की पावर माइनस x माइनस टू, फिर जीरो बाई जीरो है क्योंकि नीचे थ्री एक्स स्क्वायर आ रहा है, नीचे थ्री एक्स स्क्वायर। अब ऊपर डेरिवेटिव करेंगे e की पावर x माइनस ई की power minus x upon six x, x tending to zero, फिर जीरो बाई जीरो फॉर्म, नीचे आ रहा है सिक्स, ऊपर आ रहा है e की पावर x प्लस e की पावर माइनस एक्स।
जीरो रखेंगे two upon three, two upon six, answer है वन अपॉन कितना थ्री, बिल्कुल सही। सब तो फोर डाल रहे हो भाई, क्वेश्चन का कबाड़ा हो जा रहा है। क्वेश्चन ऐसा कह रहा है मुझे बचाओ, क्योंकि सबका आ जा रहा है आंसर। ठीक है, तो ये तो सबका आ गया। फिर बनाओ तीसरा एग्जाम्पल, इजी, धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन देखो, मैं आपको फिर बता दूं, इन चैप्टर्स पे इनफाइनाइट क्वेश्चन बनते हैं, तो जितना बता दूं मैं बता दूं उतना ही कम है। अभी तो सबको लेके चलना है, तो इसलिए कॉमन और बेसिक्स ही पढ़ रहे हैं। जब आपको लगेगा कि आपको आने लगा तो और बता दूंगा। ये आप में दम होना चाहिए कि कितना आप सीखना चाहते हो। ये जरूरी नहीं कि कुछ चीजें ऐसी होती है जो इसको जबरदस्ती नहीं सिखाया जा सकता। तो अभी तो थोड़ा मजा आएगा, धीरे धीरे टाइम बढ़ाएंगे, अभी फिक्र नहीं है। अभी थोड़ा सा क्या है, आप एडजस्ट हो जाओ। अभी एक घंटे की क्लास है, एक ने लिखा कि कम है, उसी में लोग नहीं आ रहे। आप मैं पाँच घंटे पढ़ा के दिखा देता हूँ, एक दिन पाँच घंटे पढ़ लो, मुझे क्या है। आप में दम होना चाहिए, पता तो लगे। इसीलिए हो सकता है एक ऐसी क्लास संडे को हम लेने जा रहे हैं, जिसको लेना आना हो आएगा, मैं अनाउंस करूंगा, पहले से ही बता दूंगा। मैराथन क्लास होगी जिसमें हो सकता है नॉन स्टॉप हम लोग दस से पंद्रह घंटे पढ़ाएं, तो थोड़ा चेक हो जाएगा। फॉर्म है जीरो बाई जीरो, आंसर आना चाहिए था। वेटिंग वेटिंग वेटिंग, नीचे कितना है two x, x cos x, derivative करते हैं x का one, cos x as it is, minus x into sine x, minus one upon one plus x, log का derivative one upon one plus x.
आपको जान के आश्चर्य होगा कि मैंने ऐसी क्लासेस ली हुई है कि रात को नौ बजे से सुबह सात बजे तक, आपको पता है लोग आए तो बहुत सिखाया जा सकता है। आपको पता नहीं है इन्हीं चीज़ों को पढ़ने के लिए मैं तो साफ-साफ कहता हूँ, लोग कोटा, कानपुर, दिल्ली यही सब पढ़ने जाते हैं, नोट्स देख लो, यही क्वेश्चन सब करवाए जाते हैं, यही सब कराते हैं। जब वो दो तीन लाख रुपए पे कर देते हैं ना एक साल का, तो थोड़ा सा अंदर से हलचल होने लगती है कि हाँ अब तो पढ़ना है, खर्चा हो गया है, है ना, ये बात है। Zero by zero form zero रखेंगे कोस एक्स का, और इतनी अच्छी चीजें आपको साल भर में इलेवन तक का सिखा देंगे हम लोग, बस आपको लगना होगा। अब आप लगेंगे नहीं तो कैसे काम चलेगा। हमें तो चलो हमारा काम है, कोस का माइनस साइन, एक्स का वन करेंगे, ये माइनस साइन, तो माइनस साइन कितनी बार आ गया, दो बार, और x इंटू कॉस एक्स यहां पर आ जाएगा one upon one plus x का होल स्क्वायर, नीचे कितना आ गया टू। सब थोड़ा सिंसियर हो जाएं तो ऐसी क्लासेज भी हो गई। बिल्कुल हम तो चाहते ही हैं, हम तो बने ही हैं कि आप लोगों को सेलेक्ट कराएं, ठीक है ना, ठीक है। तो थोड़ा सा सिंसियरली काम करें आराम से। अभी तो सब बच्चे इन्वॉल्व नहीं हो पा रहे, कुछ ऐसे रीज़न भी है जहाँ पर नव स्कूल हैं जहाँ पर बाढ़ वगैरह भी आ गई है, फ्लड के चक्कर में दिक्कत है, तो इसलिए थोड़ा हड़बड़ी नहीं है, उनका छूट ना जाए, लॉस ना हो जाए। और अभी कनेक्ट हो रहे हो धीरे धीरे टीचर से, जब और अच्छे से हो जाओगे तो और मजा आएगा। जीरो रखेंगे, ये जीरो, ये जीरो, ये वन, नीचे क्या बच रहा है टू। नाइन्टी परसेंट चांस होते हैं नीचे एक्स कंप्लीट होते ही आंसर क्या आ गया ये। तो ये देख रहे हो आप आसानी से इस तरीके से आता है, सबका आया। नेक्स्ट एग्जाम्पल करते रहो, काफी क्वेश्चन है, अगली क्लास में भी एक प्रैक्टिस और करेंगे, थोड़ा कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बनते हैं एटलीस्ट ऑब्जेक्टिव में। Okay, x approaching to zero, one plus sine x minus cos x plus L N one minus x by x cube. Very easy question, form है जीरो बाई जीरो। अभी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्म जीरो बाई जीरो ही है। ओके गुड गुड गुड, सबके आंसर्स आ रहे हैं और बेहतरीन आ रहे हैं।
सबको आना चाहिए, आसान क्वेश्चन, सब कर पाओगे। ट्राई करो, देखें कितने लोग सही कर रहे हैं। इजी क्वेश्चन है, बनेगा। नेगेटिव से पॉजिटिव में चेंज कैसे हो जा रहा है, ये क्या क्वेश्चन है मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। एक एक स्टेप फॉलो करो। नीचे आ रहा है थ्री एक्स स्क्वायर, ऊपर वन का क्या होगा डेरिवेटिव जीरो, साइन का कितना कोस, कोस का कितना माइनस साइन, कोस का कितना माइनस साइन, तो यहाँ प्लस साइन हो गया। L N one minus x का आएगा minus one upon one minus x. ये बात की गलती मत करना, वन माइन लॉग का डेरिवेटिव वन बाई एक्स और वन माइनस एक्स का माइनस वन आएगा, उसे मिस मत कर देना, तो गलत हो जाएगा। बहुत सही, मैं देख रहा हूँ मैक्सिमम जो सिंसियर हैं वो सब आंसर सुन के आ रहे हैं। और अगला देख रहे हैं एक्स टेंडिंग टू जीरो। ट्राई करो, ट्राई करो, वेट कर रहा हूँ मैं आपके आंसर का। एक बार और लिखना ही पड़ेगा, क्यों? क्योंकि नीचे दो एक्स बचे हैं। जब तक एक्स फिनिश नहीं हो जाएंगे तब तक एक्स बचे रहेंगे तो आंसर नहीं आ पाएगा, और आएगा उससे पहले आ भी सकता है, तो हमें अभी फॉर्मूला का बहुत अधिक नॉलेज नहीं है। ओ, आंसर आने लग गया है, गुड। अब देखो कोस का होगा माइनस साइन एक्स, साइन का कितना होगा कोस एक्स, ठीक है, minus one upon one minus x का स्क्वायर का आएगा माइनस वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। हुआ क्या पता है आपको, कई लोगों ने यहाँ प्लस कर दिया है, गलत क्यों हो रहा है? क्योंकि इसका पावर वन है, वन पीछे जाएगा, माइनस वन तो प्लस हो गया, वन माइनस एक्स का डेरिवेटिव माइनस फिर आ जाएगा। नीचे कितना आ रहा है सिक्स एक्स। एक बार और लिखने की कोशिश करते हैं, माइनस साइन एक्स का डेरिवेटिव, फिर देखो माइनस कोस एक्स, कोस का क्या होगा माइनस साइन, कोस का क्या होगा माइनस साइन, और ये आएगा minus two upon one minus x का होल क्यूब। नीचे कितना आएगा सिक्स।
देखो गलती एक, देखो गलती मैंने बोला था फिर गलती कर दी, आप कब बात नहीं मानोगे भाई, कब शुरू करोगे। एल एन का derivative one upon one minus x होता है और वन माइनस एक्स का भी तो डेरिवेटिव करेंगे according to chain rule, minus नहीं आएगा। दूसरी बात, ये लेक्चर लिमिट का कम है, ये differentiation का रिवीजन चल रहा है उसी से। अब जीरो रखो, नीचे कितना आ रहा है सिक्स, ये माइनस वन, जीरो, ये माइनस टू, तो आंसर है minus three by six minus one by two. गलती मत करो। देखो फिर गलती हो गई एक और से, उसने प्लस टू कर दिया, और प्लस टू क्यों कर दिया ये भी देखो, इसका पावर माइनस टू पीछे जाएगा तो plus two by one minus x का क्यूब, और वन माइनस एक्स का जो डेरिवेटिव है फिर माइनस आ जाएगा, तो इसकी वजह से माइनस कितनी बार पीछे आ रहा है, दो बार। इसीलिए कैसे इसका मैं साइड में लिख के बताऊं तो इसका पावर माइनस टू पीछे, माइनस टू, हम्म, इसका पावर माइनस टू पीछे, वन माइनस एक्स का पावर माइनस थ्री, ठीक है, और वन माइनस एक्स का minus one, one minus x का क्या होगा माइनस वन, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस। बार बार ये गलती हो जा रही है, इस क्वेश्चन में दम नहीं है, बस यही गलती आप ही नहीं हमेशा लोग करते रहते हैं। ओके चलो कोई प्रॉब्लम नहीं। Next example, x tending to zero log tan square two x, अब बेस में tan square two x, ये वाला जो नंबर है log के बेस में है। ट्राई करो, ट्राई करो, ट्राई करो, इजी क्वेश्चन है, सबसे बनेगा भी। कोई अगर नहीं सोच रहा हो तो एक प्रॉपर्टी मैंने बताया था लॉग का, और नहीं होता सर बताएंगे या बता भी रहे होंगे क्योंकि लॉग की स्टडी हो रही है। Log m upon log n और टू को ले लो पीछे, टू एल एन, एल एन का मतलब बेस ऑटोमेटिक कितना ले लिए हैं हम e, two L N two x, two L N ten x, ये आ गया। जीरो रखने पर ये देखो लॉग में जीरो इनफाइनाइट, लॉग में जीरो इनफाइनाइट नेगेटिव का, तो ये फॉर्म है इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी। धीरे धीरे फॉर्म चेंज हो रहा है, इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी। क्वेश्चन लिख दें, कोई बात नहीं जी। लॉग टेन स्क्वायर 2x बेस में टेन स्क्वायर एक्स, तो log m upon log n से लिख देंगे और पावर पीछे आके कैंसिल हो जाएगी। ट्राई करो, ट्राई करो, देखो सबसे बन जाएगा। क्वेश्चन कठिन नहीं है, थोड़ी सी समझदारी तो देखो आपको दिखानी ही होगी। Simple question, simple derivative, but थोड़ा सा बढ़िया ट्राई करो करो करो। ऊपर डिफरेंशिएट करेंगे टेन टू एक्स नीचे टेन टू एक्स ऊपर, ऊपर टेन टू एक्स का डेरिवेटिव आ रहा है two secant square two x. दोबारा लिख देते हैं टू टेन टू एक्स, नीचे आएगा टेन टू एक्स, ऊपर आ रहा है two secant square two x, नीचे आ रहा है टेन टू एक्स। नीचे वाले का डेरिवेटिव आ रहा है one upon tan two x tan x, तो टेन एक्स ऊपर चला जाएगा और टेन का डेरिवेटिव सेकेंड स्क्वायर। आंसर आने लग गया है, एक का आंसर वन आया है। एक काम करेंगे, जीरो रखने पर ये देखो ये तो टू रहेगा, ये सेक जीरो कितना होता है वन, ये कितना वन, तो ऊपर आ रहा है टू टेन एक्स, ऊपर आ रहा है टू टेन एक्स, नीचे आ रहा है tan two x. Tan two x का फॉर्मूला होता है two tan x upon one minus tan square, इससे थोड़ा इजी हो जाएगा।
टेन टू एक्स का formula two tan x by one minus tan square. Tan x से टेन एक्स कैंसिल, जीरो पर ये वन, ये वन। टेन टू एक्स का फॉर्मूला टू से टू कट जा रहा है, जीरो पर ये वैल्यू कितनी वन। वंस अगेन कोई बात नहीं, सबसे पहला काम क्या करेंगे, log m upon log n का प्रॉपर्टी अखिलेश सर बताएं, और पावर कहाँ जाती है पीछे, तो दो से दो कट गया। Log का डेरिवेटिव होता है one by ten, one by x, तो one by ten x, tan two x, tan two x का आएगा टू सेकेंड्स के टू एक्स, नीचे वाले का वन अपॉन टेन एक्स और टेन का सेकेंड स्क्वायर, जीरो पर ये वन, ये वन। टेन टू एक्स का फॉर्मूला भी लिख सकते हैं two tan x by one minus tan square x, like this. Ten से टेन कट गया, दो से दो कट गया, वन माइनस जीरो आंसर कितना वन। तरीके बहुत हैं, अपना इंटरेस्ट एल हॉस्पिटल तक था, झूठे ही अपने बहुत फॉर्मूले याद करें क्या फायदा। Next example, x tending to 0, 1 by x square minus 1 by sin square x. X tending to 0, 1 by x square minus 1 by sin square x. बिल्कुल सही आंसर आज तो सबका सही आ ही रहा है, बाई चांस ही है कोई गलत कर रहा है कोई। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, और प्रैक्टिस भी होगी इस पे। बाकी कल मैं आपको पावर वाले और कुछ क्वेश्चंस और सिखाऊंगा, कुछ मिसलेनियस प्रैक्टिस पे नेक्स्ट क्लास में, कल क्या नेक्स्ट क्लास में प्रैक्टिस करेंगे तो आपको काफ़ी कुछ और differentiation में आ जाएगा। एक लास्ट क्वेश्चन ट्राई करो। सबसे पहले देखो फॉर्म है जीरो रखने पर ये इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी, थोड़ी हिंट देते हैं नहीं तो कईयों का गलत आने लग जाएगा। एलसीएम लेना होता है, रूल शुरू में ही बताया था, एलसीएम लेना भी रैशनलाइजेशन है। तो रैशनलाइज कैसे करेंगे, एलसीएम लेके पी बाई क्यू में लिख लेते हैं। एलसीएम का मेन, रैशनलाइजेशन का मेन मतलब होता है पी बाई क्यू में रिप्लेस करना। तो साइन स्क्वायर को इधर और एक्स स्क्वायर को इधर, तो यहाँ आ गया साइन और यहाँ आ गया एक्स स्क्वायर। अब एक छोटा सा काम करो, देखो अगर आप अभी डिफरेंशिएट करोगे तो नीचे प्रोडक्ट रूल लगेगा और बहुत मेहनत हो जाएगी। तो थोड़ा सा लिमिट का आपने कहा मैं नॉलेज है तो मैं आपका यूज कर लेता हूं। इस साइन स्क्वायर को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई और एक्स स्क्वायर से डिवाइड, ये वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी वन, क्योंकि x किसको अप्रोच कर रहा है जीरो। अब आप देख सकते हो x अगर जीरो से अप्रोच कर रहा है तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि ऊपर आ गया sine square x minus x square, नीचे x पावर कितना है फोर, और x पावर फोर है तो आप फटाफट एल हॉस्पिटल लग सकता है। ये x square x square x power four form हो गई इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी से कहाँ, ध्यान से देखो जीरो बाई जीरो। शुरू में बेसिक भी बताया था क्या कि ये कन्वर्ट होते रहते हैं, पर फॉर्म कोई भी हो रूल चलेगा। आंसर आना चाहिए सबका। ट्राई करो ट्राई करो, एक हिंट मैंने दे दी, अब कोई गलती होने का चांस नहीं है। ऊपर डिफरेंशिएट थोड़ा सुंदर लिखता हूँ, हो सकता है ताकि सबको लगे मुझे अच्छा लिखना आता है, बट राइटिंग खरा, राइटिंग क्या है, यहाँ साइन स्क्वायर है बट क्या है ना बोर्ड नहीं चल रहा। Minus two x upon four x cube, फिर देख सकते हो जीरो बाई जीरो है, फिर डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। साइन टू एक्स का derivative two cos two x minus two, नीचे आ रहा है ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, ये रहा। फिर जीरो बाई जीरो, जीरो रखते रह रहे हैं, ऊपर आ रहा है minus four sine two x, टू का जीरो लिखने की जरूरत नहीं, नीचे है ट्वेंटी फोर एक्स, फिर ऊपर minus eight cos two x upon twenty four, zero रखने पर minus eight upon twenty four, answer है minus one upon three. Check करो, चेक करो, चेक करो कहाँ गलत किए हैं, कुछ लोगों के आंसर गलत आ रहे हैं। अभी ऐसे और भी क्वेश्चन है और इनका यूज है जो अभी अपने और प्रैक्टिस करना होगा। बुकलेट सब लोग लगाओ, डीपीपी दो दो टाइप के मैंने आपको बना के दिए हैं। आपको बता दें जितने दिए हैं उससे सौ गुना क्वेश्चन मेरे पास हर चैप्टर पे है, बट वो मैं आपको तभी दे पाऊंगा जब आप इतना काम तो करोगे। तो थोड़ी सी नींद में कटौती करो, काम पूरा करो और एफर्ट लगाओ। मैं आपको एनसीईआरटी का हर क्वेश्चन करवा दूंगा, पूरा ध्यान लगाओ। यही मौका है घर बैठे अच्छा सीखने का, नहीं तो इतना टाइम आपको बाद में कभी नहीं मिल पाएगा। ये ध्यान देना है, ठीक है। तब तक के लिए thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Yes, sir.